ओम शाल्थिए ओम शाल्थिए ओम शाल्थिए ओम शाल्थिए बाबा ने हमें संपूर्ण बनने का स्पेस्ट लक्स प्रदान किया है परफेक्शन बहुत बड़ी चीज है पहले तो हम सुनते थे परफेक्ट तो केवल एक भगवान ही है और कोई परफेक्ट हो नहीं सकता लेकिन अब बाबा ने हमें बहुत सुन्दर नकेवल लक्स दिया लेकिन गाइडलाइन भी दी कि तुम किस तरहे परफेक्शन को प्राप्ट करो हर चीज में परफेक्ट चारो सब्जेक्ट में यदि हम परफेक्ट होंगे तो परफेक्शन सह जाएगी हमें परफेक्ट होना है सारो गुनों में सारो सकतियों में और संपोर्ण पवितर्ता में तीन चीजों पर विशेश ध्यान देंगे बाकी सब चीजे पीछे पीछे स्वतही आ जाएगे जब हम ज्यान में परफेक्ट होते हैं तो हमारे विचार महन होते हैं हमें रोज सोज गाइडलाइन मीती है सेवाओं की फिल्मे रहने से हम गुनों में स्वयम को पर्फेक्ट कर सकते हैं हमें पता चलता है हमारे अंदर कौन सी कमी है और सेवा की गुनों की पर्फेक्शन तभी आएगी जब हम अपनी कमियों के बारे में जागरूक रहेंगे और उन्हें निकाल देने तत पर होंगे, तयार होंगे, इच्छुक होंगे, तो एक संफूनता के राही को, अपनी कमियों को फटा फट निकालते चलना चाहिए, ये नहीं कोई कमी सालों साल चलती आ रही हो, उस कमी के अधीन होकर हम अपना जीवन जी रहे हों तब तो सर्व गुणों में परफेक्शन आएगी नहीं। हम ध्यान दें योगबल से शक्तियों में हम परफेक्ट बनते हैं। योगबल सबसे बड़ा बल है। इससे सारी शक्तियां आत्मा में समाने लगती हैं। और साथ साथ हम संकल्प ही किया करें के मुझ में ये सारी शक्तियां हैं। तो सारी शक्तियां प्रेक्टिकल में काम करती रहेंगी। आठो शक्तियां एक साथ जब चाहें कारिये में लगी रहें। ये होगी शक्तियों की संपूर्णता। पवितरता की संफोनता जो धारनाओं का सब्जेक्ट है उस पर भी हमें बहुत ध्यान देना है संकल्प में भी कहीं कोई आकर्षन न रहे आकर्षन बहुत हैं इस इंसार में आकर्षनों की कोई कमी नहीं और जो ज्ञान योग के पत पर आगे बढ़ते हैं जिनोंने पवितर का मारग अपना लिया है उनके सामने भी माया अनेक आकर्षन पैदा करती रहती है कभी धन का आकर्षन है कभी किसी के देहे का आकर्षन है कभी किसी स्रेश्ट वस्तु का आकर्षन है और कभी मांश्यान का आकर्षन है चेक कर लें कोई आकर्षन हमें अपनी और आकर्षित तो नहीं कर रहा है, इसे इस रूप से देहे का आकर्षन, किसी विकार का आकर्षन, इससे यदि हममुख थोते जाएंगे, तो बाकी सभी आकर्षन, सहेजी, समाथ थोते जाएंगे, इसके लिए हमें बहुत ध्यान देना है, प्याग और वेराध्य वरत्ती सदा ही अपना कर रखनी है, ये आकर्षन देभान की निशानी है, ये आकर्षन एपवित्रता की निशानी है, और ये आकर्षन हमें कभी भी हमारे लक्स की ओर जाने नहीं देंगे, जैसे धर्ती के आकर्षन से हर वस्तू खिच कर नीचे आती रहती है, वैसे ही ये संसार के आकर्षन हमें बार बार नीचे खीच कर, जमीन पर लाते रहेंगे, और हमें उडने नहीं देंगे, इसलिए ये सब विनासी हैं, ये आकर्शन हम माया जीत बनने वालों के लिए बहुत बड़े शत्रू हैं, इनके बारे में हमें एवेरनेस होनी चाहिए, जागरूपता होनी चाहिए, आज सारा दिन, हम अपने संपुन स्वरूप को अपने सामने देखें, एक वीजन बनाएं, मेरा संपुन स्वरूप ऐसा होगा, मेरी संपुन को वितरता ऐसी होगी, और फिर अभ्यास करें, कि मुझे संपुन बनाने के लिए बाबा निरंतर अपनी किर्णे मुझ पर डाल तो बाबा की किरनों के फांटे इनके नीचे हैं हम तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम चांती